दोस्तों IPL 2024 के अंतिम Trade Window के खत्म होने में अब बहुत ही कम दिनों का समय बच गया है, लेकिन अंतिम Trade Window के खत्म होने से पहले कई सारे सुपर स्टार प्लेयर्स अपनी टीम को चेंज करेंगे, यानी कि अंतिम Trade Window में ट्रेड होते हुए नजर आएंगे। तो आज के इस वीडियो में हम आपको मोहम्मद शमी, Quinton De Kock और मयंक अग्रवाल समेत कई सारे नए प्लेयर्स के ट्रेड के बारे में बताएंगे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल के ट्रेड से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें, क्योंकि हम अपने टेलीग्राम चैनल पे जैसे ही कोई प्लेयर ट्रेड होता है तो सबसे पहले अपडेट देते हैं। तो आप अभी डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम चैनल के लिंक को ओपन करके हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर ले। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और IPL 2024 के अंतिम Trade Window में ट्रेड होने वाले खिलाड़ियों की फाइनल लिस्ट बता देते हैं। तो इस लिस्ट में पहला बड़ा नाम आता है हार्दिक पांड्या का, जिनके बारे में आप सभी को पता है और वो ट्रेड होकर के मुंबई इंडियंस में जा चुके हैं, जहां पे 15 करोड़ में पांड्या ट्रेड हुए थे। और इसके बाद कैमरन ग्रीन भी मुंबई इंडियंस से ट्रेड होकर के आरसीबी टीम में साढ़े सत्रह करोड़ में जा चुके हैं। तो अंतिम Trade Window में ये दो ऑफिशियल ट्रेड देखने को मिला था और अब तीसरा ट्रेड यहाँ पे मोहम्मद शमी के रूप में देखने को मिलने वाला है, जहां पे मोहम्मद शमी को कई सारी आईपीएल टीमों ने डायरेक्टली ट्रेड का प्रपोजल दिया था, जिससे गुजरात टाइटंस के सीईओ काफी ज्यादा नाखुश हैं और उन्होंने हाल ही में न्यूज 18 के एक इंटरव्यू में बयान दिया कि मोहम्मद शमी को कई सारी आईपीएल टीमों ने ट्रेड का ऑफर दिया था और इस नियम से वो काफी ज्यादा निराश है, क्योंकि गुजरात टाइटंस के सीईओ का मानना है कि किसी प्लेयर को ट्रेड करने के लिए फ्रेंचाइजी से पहले बात करना चाहिए, उसके बाद प्लेयर्स को डायरेक्ट अप्रोच करना चाहिए, क्योंकि गुजरात टाइटंस की टीम ने मोहम्मद शमी को ट्रेड करने से मना कर दिया। तो अब मोहम्मद शमी गुजरात टाइटंस की टीम में ही रहेंगे और वो किसी अदर टीम में ट्रेड नहीं होंगे। और कयास लगाया जा रहा था कि कई सारी आईपीएल टीमों ने शमी को सामने से ट्रेड का प्रपोजल दिया था, जिससे गुजरात टाइटंस के सीईओ काफी ज्यादा नाराज हैं। और इसके बाद अगला ट्रेड देखने को मिल रहा है यहाँ पे Quinton De Kock के रूप में, जहां पे हमने आपको कई सारी वीडियो में बताया है कि Quinton De Kock को ट्रेड का प्रपोजल मिला है कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम की तरफ से। गौरतलब है कि कोलकाता नाइट राइडर्स को विदेशी विकेट कीपर बैट्समैन की तलाश है जो कि ओपन कर सके, तो इस वजह से केकेआर ने Quinton De Kock को ट्रेड का प्रपोजल दिया, जहां पे Quinton De Kock अभी लखनऊ सुपर जायंट की टीम में है, लेकिन आने वाले समय में Quinton De Kock ट्रेड होकर के कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम को ज्वाइन करते हुए नजर आ सकते हैं। और अगर ये ट्रेड होता है तो काफ़ी बड़ा ट्रेड माना जाएगा। और इसके साथ ही एक और प्लेयर के ट्रेड का अपडेट है, जहां पे मयंक अग्रवाल को यहां पे साढ़े आठ करोड़ में ट्रेड का प्रपोजल दे दिया है।
यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट की टीम ने, जहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट की टीम Mayank Agrawal को ट्रेड करके अपने स्क्वाड में इंक्लूड करना चाहती है और इसको लेकर के एलएसजी मैनेजमेंट और एसआरएच मैनेजमेंट के बीच अंदर ही अंदर बातचीत चल रहा है। तो आने वाले समय में Mayank Agrawal ट्रेड हो करके एसआरएच से एलएसजी में जा सकते हैं और इसके साथ ही कई सारे और प्लेयर्स के ट्रेड का बातचीत भी अंदर ही अंदर चल रहा है। तो आपके हिसाब से IPL 2024 के अंतिम Trade Window में और कौन-कौन सा ट्रेड देखने को मिलेगा, आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। तो ये था IPL 2024 के Last Trade Window से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।